नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड पंचायत चुनाव मई में चार चरणों में होगा। झारखंड पंचायत चुनाव मई जून में होना तय है। पंचायती राज विभाग तथा राज्य निर्वाचन आयोग की अब तक की तैयारियों के अनुसार पंचायत चुनाव विभिन्न जिलों में एक से चार चरणों में होगा। चारों चरण का मतदान मई माह में ही पूरा होगा तथा जून माह में परिणाम जारी होगा। किसी भी जिला में अधिकतम चार चरणों में चुनाव होगा। यह मतदाताओं की संख्या, मतदान केंद्र की संवेदनशीलता तथा उपलब्ध सुरक्षा बलों के आधार पर तय किया जाएगा। बता दें, पंचायती राज विभाग ने बिना ओबीसी आरक्षण को लेकर पंचायत चुनाव कराने से संबंधित अधिसूचना शुक्रवार को जारी कर दी है। इसके तहत सभी जिले के गजट में अधिसूचित अन्य पिछड़ा वर्ग को यथास्वरूप रखा जाएगा। महिला या अन्य जिले के लिए जो अधिसूचित पद हो उसे खुली श्रेणी की सीट मानते हुए ही चुनाव कराया जाएगा। झारखंड में हीट वेव का कहर जारी। झारखंड में गर्मी का असर जारी है। पिछले 24 घंटे के दरमियान राज्य में सबसे अधिक डाल्टनगंज का तापमान रहा और 42.9 डिग्री तक पहुंच चुका, जबकि सबसे कम गढ़वा का 20 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम विभाग की माने तो राज्य के उत्तर पश्चिमी हिस्सों में कहीं कहीं हीट वेव का असर कायम रहेगा। वहीं दक्षिण पूर्वी यूपी और बिहार से सटे इलाकों में साइक्लोनिक स्थिति बनने से आगामी दिनों राहत की उम्मीद जताई जा रही है। झारखंड सरकार किसानों से धान क्रय 15 अप्रैल तक करेगी। झारखंड में किसानों से धान क्रय की तिथि बढ़ा दी गई है। सरकार अब 15 अप्रैल तक किसानों से धान क्रय करेगी। विभाग द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि पूर्व में 31 मार्च तक धान क्रय की तिथि निर्धारित की गई थी। विभाग द्वारा धान क्रय की अब तक की स्थिति की भी जानकारी दी गई है। वर्ष 2021-22 में कुल 8 लाख मीट्रिक टन धान क्रय का लक्ष्य रखा गया था, जो वर्ष 2020-21 की तुलना में 1.80 लाख मीट्रिक टन अधिक है। बता दें, 20-21 में कुल 6.085 लाख मीट्रिक टन के विरुद्ध 30 अप्रैल 2021 तक 6.22 लाख मीट्रिक टन धान की क्रय की गई थी, जबकि वर्ष 2021-22 में 31 मार्च तक पिछले वर्ष की तुलना में 0.53 लाख मीट्रिक टन अधिक धान का क्रय किया गया है। झारखंड पुलिस को भी नहीं मिल रहा साफ पानी। झारखंड की राजधानी रांची की न्यू पुलिस लाइन में हर प्रकार की सुविधाओं के दावे किए जाते हैं, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही है। रांची पुलिस लाइन में जगह जगह बोरिंग तो कर दी गई, मोटर भी लगे, लेकिन पुलिस कर्मियों के क्वार्टर तक पानी नहीं पहुंच पाया।
पीने के लिए स्वच्छ पानी की भी व्यवस्था नहीं है। पुलिसकर्मी जिस पानी का इस्तेमाल नहाने धोने में करते हैं, उसी को मजबूरी में पीना भी पड़ रहा है, जबकि इस टंकी की सालों से साफ सफाई तक नहीं हुई। बता दें, पानी भी स्वच्छ नहीं निकलता है, इन्हें छान कर पुलिसकर्मियों को पीना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, पुलिसकर्मी अलग अलग समय ढोकर अपने बैरक और क्वार्टर तक पानी ले जाने को मजबूर हैं। महँगाई मुक्त भारत अभियान, झारखंड कांग्रेस का राजभवन के समक्ष धरना। महँगाई के मुद्दे पर कांग्रेस केंद्र सरकार पर हमलावर है। पेट्रोल व डीजल समेत अन्य सामग्री की कीमतों में बढ़ोतरी के खिलाफ कांग्रेस की ओर से महँगाई मुक्त भारत अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में झारखंड कांग्रेस ने रांची के राजभवन के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया। इस दौरान महँगाई के बहाने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को घेरा। झारखंड कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे, प्रदेश प्रभारी राजेश ठाकुर समेत अन्य कांग्रेस नेताओं ने महँगाई के लिए बीजेपी को जिम्मेवार ठहराया। आसनसोल लोकसभा उपचुनाव से पहले झारखंड और बंगाल पुलिस की बैठक। आगामी आसनसोल लोकसभा उपचुनाव को देखते हुए शनिवार को आसनसोल के सर्किट हाउस में झारखंड और पश्चिम बंगाल जिला पुलिस ने संयुक्त रूप से बैठक की। बैठक में मुख्य रूप से चुनाव के दिन आपराधिक गतिविधियों को रोकने के लिए कई मुद्दे पर बातचीत हुई। बंगाल और झारखंड पुलिस के बीच हुई बैठक को कोऑर्डिनेशन बैठक में मुख्य रूप से आसनसोल दुर्गापुर के पुलिस आयुक्त सुधीर कुमार नीलकंठम के साथ ही बंगाल की सीमा से लगे झारखंड राज्य के धनबाद और जामताड़ा जिला पुलिस के डीआईजी, एसपी, एसएसपी और एसआरपी अधिकारी मौजूद थे। चैत्र नवरात्रि के पहले दिन भद्रकाली मंदिर में उमड़े श्रद्धालु। चैत्र नवरात्रि के पहले दिन मां दुर्गा के प्रथम रूप शैलपुत्री की आराधना की गई। इस मौके पर झारखंड के चतरा जिले के इटखोरी में मां भद्रकाली मंदिर में भक्तों की काफी भीड़ रही। मंदिर में एक दर्जन साधकों ने कलश स्थापित किया है। मंदिर प्रबंधन समिति की ओर से चांदी का कलश स्थापित किया गया। विधि विधान से कलश स्थापित कर मां की पूजा की जा रही है। दुर्गा सप्तशती के मंत्रोच्चारण से मंदिर परिसर गूंज रहा है। ओपीडी सेवा रही बंद, चिकित्सकों ने किया प्रदर्शन। राजस्थान की डॉक्टर अर्चना शर्मा की मौत मामले में दोषियों के विरुद्ध धारा 302 के तहत मुकदमा करने की मांग को लेकर शनिवार को रामगढ़ जिले के सरकारी अस्पतालों, निजी अस्पतालों व क्लिनिकों में सुबह सात बजे से लेकर शाम सात बजे तक पूरी तरह से ओपीडी सेवा ठप रही। इससे सदर अस्पताल सहित अन्य अस्पतालों में ओपीडी में एक भी मरीज का इलाज नहीं हुआ। मरीज सदर अस्पताल में बिना इलाज कराए वापस लौटे। हालाँकि इमरजेंसी सेवा बहाल रही। बता दें, जिले के चिकित्सकों ने आईएमए रामगढ़ शाखा के बैनर तले सिविल सर्जन कार्यालय से जुलूस की शक्ल में समाहरणालय पहुंचकर उपायुक्त को प्रधानमंत्री के नाम एक ज्ञापन भी सौंपा।
मैं भी एक डॉक्टर बेटी की मां हूं, रो पड़ी कोडरमा विधायक नीरा यादव। महिला चिकित्सक डॉक्टर अर्चना शर्मा की आत्महत्या के विरोध में जिले के चिकित्सकों के स्मार पत्र लेने के दौरान स्थानीय विधायक नीरा यादव की आंखों से आंसू छलक पड़े। इस प्रकरण पर भावुक विधायक नीरा खुद को रोक नहीं सकी। कुछ देर में खुद को संभालने के बाद कहा कि मैं भी एक डॉक्टर बेटी की मां हूं, इसलिए इस पीड़ा को समझ सकती हूं। दरअसल मामले को लेकर डॉक्टरों के हड़ताल के क्रम में कोडरमा सदर अस्पताल में जिले के डॉक्टरों एक कार्यक्रम था, जहां प्रधानमंत्री के नाम स्मार पत्र स्थानीय विधायक को सौंपे। झारखंड में कोरोना के एक नए केस मिले हैं, जबकि सात मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या पैंसठ है। भारत में कोरोना के 1260 नए केस मिले हैं, जबकि 1404 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या उनतीस हजार तिरानवे है। हेमंत सरकार को बड़ा झटका, मॉब लिंचिंग विधेयक हुआ वापस। आदिवासी सलाहकार परिषद की नियमावली में बदलाव पर आपत्ति जताने के बाद अब राजभवन ने शीतकालीन सत्र में विधानसभा से पास हुए झारखंड भीड़ हिंसा एवं मॉब लिंचिंग निवारण विधेयक 2021 को भी राज्य सरकार को लौटा दिया है। राजभवन ने विधेयक के कई प्रावधानों पर आपत्तियां जताते हुए उनमें संशोधन करने को कहा। भाजपा शुरू से ही इसका विरोध करती आ रही है। वह इसे आदिवासी मूलवासी विरोध बता रही है और राजभवन के रुख से उनकी आशंकाओं को बल मिला है। रिम्स में 6000 मरीजों को नहीं मिली ओपीडी। रिम्स की पूर्व छात्रा डॉक्टर अर्चना शर्मा की मौत पर झारखंड में शनिवार को ओपीडी सेवा बंद रही। इसका सबसे ज्यादा असर बाहर से परामर्श लेने आए मरीजों पर दिखा। रांची के ही करीब 6000 मरीज ओपीडी में परामर्श लेने से वंचित रह गए। रिम्स सदर, सीएचसी, पीएचसी, निजी अस्पताल क्लिनिकों में भी मरीजों को ओपीडी सेवा नहीं मिली। हालांकि कुछ निजी क्लिनिक में मरीजों को परामर्श दिया गया। हालांकि पहले से हड़ताल की सूचना होने से रिम्स व सदर अस्पताल में मरीज कम ही थे। रिम्स में जो मरीज पहुंचे थे उनमें ज्यादातर को इमरजेंसी में देखा गया। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बड़ा हादसा टला। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से उड़ान भर रहे बहत्तर सीटों वाले रांची कोलकाता विमान में शुक्रवार को बड़ा हादसा होते होते बच गया। सुबह नौ बजकर पाँच मिनट पर कोलकाता के लिए उड़ान भर रहे इंडिगो के विमान ने जैसे ही रनवे से टेक ऑफ किया, वैसे ही विमान का एसी अचानक बंद हो गया। साथ ही विमान के अंदर जोरदार आवाज़ हुई। इस कारण यात्री अचानक डर गए और चिल्लाने लगे। साथ ही विमान के अंदर ही यात्रियों के बीच दहशत और अफरा तफरी का माहौल बन गया। जैसे ही विमान के पायलट को विमान के अंदर आवाज़ सुनाई दी और यात्रियों के चिल्लाने लगे, वैसे ही बिना देर किए टेक ऑफ करते विमान को डाइवर्ट कर दिया गया और विमान को दोबारा रनवे पर उतारा गया।
हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन का मई में हो सकता है चुनाव। झारखंड हाई कोर्ट एडवोकेट एसोसिएशन का चुनाव मई माह में हो सकता है। इसके लिए 6 अप्रैल को एसोसिएशन की जनरल बॉडी की बैठक होगी। बैठक में आम सहमति से चुनाव कराने का प्रस्ताव पास किया जाएगा। इसी दिन चुनाव पदाधिकारी का चयन भी किया जा सकता है। एसोसिएशन का चुनाव हर दो साल बाद होता है। अंतिम चुनाव वर्ष 2018 में हुआ था। इसके बाद वर्ष 2020 में चुनाव निर्धारित था, लेकिन कोरोना संक्रमण के कारण चुनाव नहीं हो सके थे। पेपर लीक होने के चलते एनसीसी के सी सर्टिफिकेट परीक्षा रद्द, 11 अप्रैल को होगा एग्जाम। बिहार झारखंड के एनसीसी निदेशालय ने एनसीसी सी सर्टिफिकेट के लिए होने वाली परीक्षा पेपर लीक होने के चलते रद्द कर दी है। एनसीसी निदेशालय के सूत्रों के अनुसार ऐसा पहली बार हुआ है कि पेपर लीक के चलते एनसीसी की परीक्षा रद्द करनी पड़ी हो। एनसीसी सी सर्टिफिकेट की यह परीक्षा अब दोबारा से 11 अप्रैल को कराना संभावित है। एनसीसी की इस परीक्षा में बिहार झारखंड के मुजफ्फरपुर, भागलपुर, पटना, गया और हजारीबाग व रांची ग्रुप से 6000 से ज़्यादा कैंडिडेट लिखित परीक्षा में शामिल हुए थे। सहायक पुलिस के जवान ने फांसी लगाकर की खुदकुशी। झारखंड के dumka में सहायक पुलिस के जवान ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली है। मृतक जवान की विवेक कुमार के रूप में पहचान हुई। विवेक कुमार dumka के डीआईजी कार्यालय में पदस्थापित था। शिव पहाड़ के एक लॉज में रहकर प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी भी कर रहा था। आत्महत्या के कारणों का पता अभी तक नहीं चल पाया है। चंपई सोरेन ने 130 करोड़ के सिंचाई परियोजनाओं का किया शिलान्यास। राज्य के आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने स्वर्ण रेखा परियोजना की ओर से जिले के गम्हरिया प्रखंड के गाजिया में लगभग 130 करोड़ की सिंचाई परियोजना का शिलान्यास किया। विदित है कि स्वर्ण रेखा परियोजना की ओर से गाजिया में निर्मित बराज के दोनों कैनाल से करीब सैंतीस सौ हेक्टेयर खेतों में पानी भेजा जाएगा। इस मौके पर उन्होंने कहा कि इस योजना से क्षेत्र का सर्वांगीण विकास होगा। गाजिया बराज के दाएँ और बाएँ कैनल में नौ पंचायतों के करीब छियालीस मौजा के किसानों को इसका सीधा लाभ मिलेगा। झारखंड हॉकी टीम के फाइनल में पहुँचने पर दी बधाई। बारहवीं जूनियर राष्ट्रीय महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड टीम के फाइनल में पहुँचने पर हॉकी सिमडेगा के सभी पदाधिकारियों ने बधाई दी है। झारखंड टीम में रसीम होरो, रोपनी कुमारी, कायल बाड़ा, अंकिता डुगडुग, दीप्ति कुल्लू, किरण बाड़ा, महिमा टेटे, दीपिका सोरेंग, रजनी केरकेट्टा, प्रमोदनी लकड़ा, निक्की कुल्लू, एलिन डुगडुग, एली तिर्की, प्रियंका गुड़िया, मोनिका नाग, पिंकी लकड़ा, अंजलि केरकेट्टा, सलोमी काडुलना, कोच तारिणी कुमारी और मैनेजर करुणा पूर्ति हैं।
लोबिन का 1932 खतियानी को लेकर एक्टिविटी स्टीफन मरांडी। झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता और विधायक स्टीफन मरांडी ने कहा कि लोबिन 1932 के खतियानी को लेकर अलग अलग प्लेटफॉर्म पर बात कर रहे हैं। कायदे से यह सब बातें पार्टी फोरम में बोलनी चाहिए। मरांडी शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि सदन में भी कौन किस विषय पर बोलेगा, पार्टी पूर्व से तय करती है। अभी लोबिन उनके विधानसभा क्षेत्र में उनका पुतला दहन कर रहे हैं। लोबिन के चलते हुए अपने क्षेत्र में आगे चुनाव हार जाएँगे, ऐसा संभव नहीं। लोबिन का बत्तीस के खतियानी को लेकर संथाल में की जा रही एक्टिविटी गैर अनुशासनात्मक है। आज केकड़ा पकड़ने और जल रखाई की होगी विधि। सरहुल को लेकर रविवार से जनजाति समाज में विशेष पारंपरिक अनुष्ठान शुरू हो जाएगा। तीन अप्रैल को सिरम मौजा के पहान और हातमा के पहान सहित अन्य पहानों द्वारा सुबह में केकड़ा पकड़ने की विधि पूरी की जाएगी। इसको लेकर पहान अपने अनुयायियों के साथ मौजा के आसपास के नदी तालाबों में केकड़ा व मछली पकड़ने निकलेंगे। वहीं शाम सात बजे सरना स्थलों में जल रसाई की विधि पूरी की जाएगी। जल रसाई विधि के माध्यम से पहान दूसरे दिन चार अप्रैल को घड़ों में रखे जल को देखकर इस वर्ष कैसी वर्षा और खेती होगी की परंपरा भविष्यवाणी करेंगे। केंद्रीय सरना स्थल सिरम टोली और हातमा सरना स्थल में सरहुल के दिन सुबह दस बजे से ही पारंपरिक पूजा होगी। नौ माह बाद रिम्स प्रबंधन को सौंपी दुकान। रिम्स में दवाई दोस्त दुकानों के बंद होने के नौ माह बाद इसे शनिवार को रिम्स प्रबंधन को सौंप दिया गया। दोनों दुकानों की चाबी दवाई दोस्त प्रबंधन ने चिकित्सा अधीक्षक को दे दी। इसके बाद दोनों कमरों की जाँच की गई। इधर जानकारी मिली है कि इसे जन औषधि के एक्सटेंशन के लिए दिया जा सकता है, क्योंकि जन औषधि केंद्र जर्जर हो चुका है। कमरा हैंडओवर के दौरान अधीक्षक डॉक्टर हिरेन बिरुआ, उपाधीक्षक डॉक्टर शैलेश त्रिपाठी आदि मौजूद थे। सरहुल पर शहर में कल भारी वाहनों का प्रवेश बंद। प्रकृति के पर्व सरहुल पर सोमवार को निकलने वाली शोभा यात्रा पर रांची के यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। यातायात पुलिस अधीक्षक कार्यालय के मुताबिक रांची शहरी क्षेत्र में चार अप्रैल को सुबह छः से रात बारह बजे तक भारी वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। इस दौरान पिस्का मोड़ से हजारीबाग रोड जाने वाले सभी भारी वाहन कमड़े तिलता चौक से रिंग होते हुए मेसरा होकर आगे जाएँगे। हजारीबाग से लोहरदगा, लातेहार, डाल्टनगंज, गुमला व इससे आगे जाने वाले वाहन रिंग रोड पर मेसरा लॉ यूनिवर्सिटी होते हुए तिलता चौक से आगे रवाना होंगे।
कोडरमा में महिला के साथ हैवानियत। कोडरमा जिले के मरकचो थाना क्षेत्र के ग्राम धुब्बाडीह में झाड़ फूक के नाम पर एक महिला के साथ हैवानियत का मामला सामने आया है। झाड़ फूक के दौरान उसके न सिर्फ दोनों हाथ जला दिए गए, बल्कि बाल काटकर पैर और हाथ से खून भी निकाला गया। तांत्रिक को महिला के ससुराल वालों ने ही बुलाया था। यह मामला तब सामने आया जब पीड़िता की ओर से घटना को लेकर बयान का एक वीडियो सामने आया। इस घटना से आहत महिला ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाई है। झारखंड की आपत्ति के बाद सस्ती दर पर बिजली बेचने का आदेश जारी। झारखंड सहित तमिलनाडु एवं अन्य राज्यों की शिकायत के बाद बिजली उत्पादन करने वाली निजी कंपनियों की मनमानी पर केंद्रीय विद्युत नियामक आयोग ने लगाम लगाया है। अब भीषण गर्मी में राज्य लगभग 40 प्रतिशत कम दर पर इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से अतिरिक्त बिजली का प्रबंधन कर आपूर्ति सामान्य बनाए रख सकेंगे। इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से राज्य शून्य से बारह रुपये प्रति यूनिट की दर पर बिजली खरीद सकेंगे। बता दें, पिछले कुछ दिनों से राज्यों को बीस रुपये प्रति यूनिट की दर पर बिजली खरीदने के लिए मजबूर होना पड़ रहा था। विधायक लोबिन हेम्ब्रम चार को रखेंगे अपना पक्ष। अपनी ही सरकार को अस्थिर करने की साजिश करने के आरोप लगने के बाद से साहेबगंज के बोरिया से झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने चुप्पी साध ली है। इस संबंध में वे कुछ भी बोलने को तैयार नहीं हैं। कई बार पूछने पर उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि वे चार अप्रैल को अपना पक्ष रखेंगे। मालूम हो कि झामुमो के कुछ विधायकों ने शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन से शिकायत की थी कि लोबिन हेम्ब्रम और सीता सोरेन झारखंड सरकार के खिलाफ गतिविधियों में शामिल हैं। उनका कहना था कि झामुमो के ये दोनों विधायक भाजपा के संपर्क में हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.